हेलो बच्चों, I am Rashmi, your maths teacher. तो इस वीडियो में हम सॉल्व कर रहे हैं हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो यहाँ पे भी आपका Functions क्या है, प्रोडक्ट की फॉर्म में। ये एल्जेब्रिक फंक्शन है और ये आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो प्रोडक्ट फॉर्म में है तो वही हमें integration by part करके इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो किसके पास जाएंगे, I L A T E. तो एल्जेब्रिक फंक्शन है एक हमारे यहाँ पे, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो एल्जेब्रिक पहले आ रहा है तो इसको हम फर्स्ट कहेंगे और ट्रिग्नोमेट्रिक बाद में आ रहा है तो इसको हम यहाँ पे क्या कहेंगे, सेकंड कहेंगे। तो बस फर्स्ट सेकंड मिल गया, उसके बाद तो आप लगा लो कि फर्स्ट को एज it is रखना है, integration ऑफ सेकेंड, तो ये आपका सेक्स स्क्वायर एक्स हो गया। फिर अगेन आप सेम टर्म लिख दो, x integration of sec square x हो गया। फिर यहाँ पे हम डी बाई डी एक्स लगा लेते हैं, फिर हम ब्रैकेट बना लेते हैं, एक integration का साइन, तो उसके साथ में डी एक्स और ये माइनस। तो बस हमने ये लिख लिया, integration by part कर लिया। अब हम इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं और हमारा सोल्यूशन आ जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। तो ये आपका x हो गया, integration of sec square x क्या होता है, तो टेन एक्स होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला हमारे पास। फिर minus integration d by d x of x क्या होता है, तो वन होता है। Integration of sec square x अभी हमने देखा कितना होता है, तो टेन एक्स होता है। और ये आगे इसको भी हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट, तो डी एक्स लगा लेते हैं। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, एक्स टेन एक्स हो गया, minus integration of tan x d x हो गया। तो टेन एक्स के हमारे पास दो फॉर्मूलाज था, लॉग कॉसेक भी था जिसके आगे प्लस का जहाँ पे और जिसके आगे माइनस का साइन था, और लॉग सेक एक्स भी था। तो दोनों फॉर्मूले से हम आंसर यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये आपका x tan x हो गया। Integration ऑफ टेन एक्स क्या होता है, तो ये आपका होता है log modulus of sec x plus आपका सी हो गया। और एक और हमारे पास फॉर्मूला होता है, इस आंसर के अलावा एक और आंसर यहाँ पे हो सकता है जो हमारा होता है x tan x minus log cos x होता है। तो माइनस और माइनस मिलके क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। तो log modulus of cos x plus c. तो ये दोनों आपके इसके आंसर हो सकते हैं। ठीक है, तो दोनों मेथड हमें, दोनों फॉर्मूला पता है, पार्ट integration by part भी हमें पता है। तो देखो क्वेश्चन कितना इजी हो जाएगा। नाउ थर्टीन देखो, now question number thirteen, tan inverse x का हमें यहाँ पे क्या करना है, integration करना है। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे याद रखो कि integration of log x, integration of tan inverse x, ये जो फॉर्मूले हैं, क्योंकि ये मेन चीज, ये इनवर्स है ना यहाँ पे, ये मेन फॉर्मूले है हमारे d by d x of tan inverse x जैसे हमें पता है, तो integration of tan inverse x का या integration ऑफ लॉग एक्स का फॉर्मूला है जो हमें बाय पार्ट मेथड से मिला है। तो ये चीज आप यहाँ ध्यान रखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो सोल्यूशन है वो बाय पार्ट से हो, क्योंकि एक सिंगल टर्म है और ये एक सिंगल टर्म है और एक सिंपल टर्म है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के टर्म है। तो हम इसको कैसे इंटीग्रेट करें कि इसका सोल्यूशन हमें मिल जाए। कोई और मेथड यहाँ जो अभी तक हमने किया वो नहीं लगने वाला है, ना सब्स्टिट्यूशन लगेगा, ना आपका यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूलेज में से कोई लगेगा। तो यहाँ पे सिर्फ आपको क्या करना है, बाय पार्ट लगाना है। तो बाय पार्ट कैसे करें, एक ही फंक्शन है तो हम इसको वन मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये वन आपका यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल। इस वन को हम यहाँ पे क्या कहेंगे, कांस्टेंट पॉलिनोमियल। और पॉलिनोमियल यहाँ पे क्या होते हैं, एल्जेब्रिक फंक्शन होते हैं। तो ये आपका एल्जेब्रिक फंक्शन है और ये आपका Inverse Trigonometric फंक्शन है। तो आईलेट्स में आपका आई पहले आता है, तो ये हमारा यहाँ पर क्या हो गया, फर्स्ट फंक्शन हो गया, और ये हमारा यहाँ पर क्या हो गया, सेकंड फंक्शन हो गया। ठीक है, ये फर्स्ट है और ये सेकंड है। तो अब आपको इंटीग्रेट करना यहाँ पर आ गया। तो सबसे पहले फर्स्ट को यहाँ पे हम एज इट इज रखते हैं। तो ये आपका tan inverse x as it is integration of second, तो integration ऑफ सेकंड आपका वन है, तो सीधा आप डी एक्स लिख लो। फिर माइनस इसको आप एज इट इज लिख लो, tan inverse x integration of d x हो गया। फिर आपको पता ही क्या करना है, यहाँ डी बाई डी एक्स लगाना है, फिर एक ब्रैकेट बनाना है, फिर integration लगाना है और फिर से आपका डी एक्स लगा देना है। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर हो गया tan inverse x integration of d x क्या होता है, तो एक्स होता है। फिर माइनस अगेन आपका integration d by d x of tan inverse x क्या होता है, तो one upon one plus x square होता है। और integration ऑफ डी एक्स क्या होता है, तो एक्स होता है। और हमें इसका फिर से क्या करना है, integration करना है। चलो अब इसको हमें, ये हमें पता है मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन से होगा, तो ये हो गया एक्स टेन इनवर्स एक्स, इसको एक बार अरेंज करके लिख लेते हैं। फिर minus integration of x upon one plus x square d x हो गया। तो आपको पता है डिनोमिनेटर को हम टी मानेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें डी एक्स की वैल्यू मिल जाएगी और ये हमारा यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि अभी ये क्वेश्चन कितनी बार यहाँ पे आ चुका है। तो अभी हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो now integration of x upon one plus x square d x, इसको सॉल्व कर रहे हैं। डिनोमिनेटर को मानते हैं let one plus x square equal to t हो गया। नाउ आप, आप इसको डिफ्रेंशिएट करो, तो differentiating with respect to x, तो वन का डी बाई डी एक्स तो हो गया जीरो, एक्स स्क्वायर का कितना हो गया टू एक्स हो गया, और इधर कितना हो गया d t by d x हो गया। तो ये आपका कितना हो जाएगा टू एक्स, और डी एक्स को आप उधर लेके जाओ तो d x equal to d t हो गया। देखो यहाँ हमारे पास टू नहीं है, हमारे पास एक्स डी एक्स ही है, तो एक्स डी एक्स ही है ना, तो टू को हम इधर भेज देते हैं। तो x d x equal to आपका कितना हो गया one by two d t हो गया। तो ये वैल्यू रखेंगे, ये वैल्यू हम यहाँ पे रख करके इसको इंटीग्रेट करेंगे। तो लिखो now integration of x d x कितना हो गया one by two d t, तो वन बाय टू हमने आगे ले लिया, यहाँ डी टी लिख दिया, और ये one upon one plus x square की जगह क्या लिख दिया टी कर दिया। तो integration of one upon t क्या होता है, तो integration of one upon t होता है आपका लॉग टी, तो one upon t log modulus of t plus आपका यहाँ पे सी, वो हम चलो बाद में कर लेंगे। ठीक है, तो ये one by two log t हो गया। अब यहाँ पे इसकी वैल्यू रख दो टी की, तो ये one by two log One by two log modulus of one plus x square हो गया, और ये हम यहाँ सी भी कर ही देते हैं, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, ये जो हमने इसको इंटीग्रेट हम पहले से कर चुके थे, इसको इंटीग्रेट हमने कर लिया, तो ये वैल्यू उठा करके आप यहाँ पे रख दो, तो ये आपका कितना हो जाएगा, तो देयरफॉर आपका जो integration चल रहा था एक्स टेन इनवर्स एक्स हो गया, फिर माइनस एज इट इज और integration ऑफ ये हमने लेकर के चले थे, ये लेके चले हमें ये मिला, तो ये हो गया one by two log modulus of one plus x square plus आपका सी हो गया। This is your final answer. Easy. तो ये हमने यहाँ पे कर लिया। ये दोनों क्वेश्चन आपके बहुत ही इजी थे, इसमें कुछ ऐसा नहीं था कि जो हमें समझ में नहीं आए, बट आपको यहाँ पे जो डायरेक्ट फॉर्मूलाज बन रहे हैं उनके आप थोड़ा सा दिमाग में रखना है कि ये क्वेश्चन आता है तो ये इसके डायरेक्ट हमें मेथड जो है इसका integration हमें कौन से तरीके से मिलेगा।